हरे कृष्णा कई बार ये देखा गया है कि मंदिरों में मूर्ति पूजा को लेकर अक्सर लोग सनातन वैदिक धर्म का मजाक उडाते हैं ऐसे लोग भगवान के अर्च विग्रह को सिर्फ एक पत्थर मानते हैं लेकिन वहीं दूसरी ओर ऐसे ही किसी दूसरे पत्थर की पूजा करने के लिए हजारों मेल की यात्रा करके वहां जाते हैं मूर्थी पूजा को मिध्या मानने वाले तथा कथिद बुध्धी जीवी लोग इतिहास के कुछ शासकों, दार्शनी को और राच्किय नेताओं के महानकारेों को चमतकार मानते हैं लेकिन इस बात का स्विकार नहीं करते कि अगर सामाने मनुष्य ऐसे महानकारे कर सकता है तो इन सब की शक्ती और बुध्धी के स्त्रोच स्वयम परम इश्वर के लिए क्या पत्थर के अंदर प्रवेश करना असंभव है? खेल इसका जवाब तो भगवान नरसिंग देव हजारों साल पहले ही दे चुके हैं और मुर्ति पूजा तथा भगवान के साकार निराकार स्वरुप की चर्चा हम फिर कभी करेंगे लेकिन आज हम आपके लिए एक ऐसे महान वैश्नव आचारे की कथा लेकर आये हैं जिन कदापी मत करना क्योंकि ये एक इतिहास है जिसे श्रिचेतन चरितामरित गाउर गणो देश तिपिका भगती रतनाकर जैसे महान ग्रंथों में लिखा गया है और ये ऐसे शुद्व वैश्नव भगत हैं चिन्नोंने 500 वर्ष पूर्व इस धरातल को अपनी उपस्तिती से अगर आज की वीडियो को आप अंत तक देखेंगे और सुनेंगे तो मूर्ति पूजा के विश्रे में आपकी कई माननेताइंस पश्ट हो जाएंगी और जो नहीं हुई उसे हम फिर कभी करेंगे तो चलिए अब हम अपने काल चक्र की सैर पर चलते हैं और सीधे उतरते हैं श्री खंडक शेतर में जो की वर्दमान समय के पश्टिम बंगाल में वर्दवान कटवा रेलवे लाइन के नजदीक स्थे थे यहां पर मुकुंददास अपने दो भाई माधवदास और श्री नरहरी सरकार ठाकुर के साथ रहते थे मुकुंददास व्यवसाई से तो मुकुंददास देख लिया और मुर्पंख देखते ही उन्हें कृष्ण की स्मृति और उनका इतना विरह मैसूस हुआ कि वे उसी क्षण मुर्चित हो गये मुकुंददास के घर में शक वर्ष 1432 यानि इसवी सन 1510 में वसंत पंचमी के दिन एक दिव्य बालक का जन्म हु जब रगुनंदन पांच वर्ष के थे तो एक दिन उनके पिता मुकुंददास को किसी का इलाज करने के लिए बाहर जाना पड़ा जाने से पहले उन्होंने रगुनंदन को बुलाया और कहा देखो रगुनंदन हमारे घर में ये जो गोपिनात जी के अर्चविक्र हैं उन जिस प्रकार तुम्हारी माता तुम्हें भोजन देती है उसी प्रकार हम गोपिनात जी को भी हर रोज भोग लगाते हैं आज मुझे किसी काम से बाहर जाना पड़ रहा है इसलिए ये जिम्मेदारी मैं तुम्हें सौपता हूँ मेरी अनुपस्तिती में तुम्हारा करतव है कि तुम्हें गोपिनात जी को सावधानी पूर्वक भोग अर्पन अवश्य करना इस प्रकार छोटे से रघुनंदन को गोपिनात को खिलाने की सेवा सौपकर मुकुंद दास बाहर चले गये अब रघुनंदन ने इस सेवा को बड़े ही गंभीरता से लिया उन्होंने गोपिनात जी के लिए स्वाधिश्च भोग की वेवस्था की और फिर वे उनको भोग लगाने के लिए गये अपने पिता की ही तरह सभी विधी का अनुकरण किया लेकिन कुछ समय बाद उन्होंने देखा कि गोपिनात जी भोग स्विकार कर ही नहीं रहे ये देख कर हुए रगुनंदन को देख कर करुणा सिंधू श्री कृष्ण अपने आपको कैसे रोक सकते थे इसलिए गुपिनाथ स्वयम वहां प्रकट हुए और रगुनंदन का लाया हुआ सारा भोग उन्होंने स्विकार कर लिया ये देखकर रगुनंदन बड़े प्रसन हुए और ख सारा भोग लगा दिया और गोपिनाथ ने भी सारा भोग रहन कर लिया तो अब प्रसाद में तो कुछ नहीं है ये सुनकर मुकुंद दास को अत्यंत आश्चर्य हुआ वे सोचने लगे कि उनका पुत्र कभी असत्य नहीं बोलता तो फिर ऐसा क्या हुआ होगा जो रगुन रगुनंदन पिछले दिन की तरह ही गोपिनाथ के समक्ष भोग लेकर गए और अश्रू पूरित नेत्रों से गोपिनाथ को भोग रहन करने के लिए विंती करने लगे और गोपिनाथ जी प्रकट हुए और रगुनंदन के हाथ से लड़ू लेकर खाने लगे ये द्रश्य देखकर मुकुंद दास अचमभित रह गए अभी गोपिनाथ ने सिर्फ आधा ही लड़ू खाया था और रगुनंदर ने देख लिया कि उनके पिताजी भी वहाँ पर आ गए है और उसी वक गोपिनाथ जी वहाँ से अत्रश्य हो गए और उनके हाथ में लड़ू आधा ही रह गया इस संपूर्ण द्रिश्य को देखकर मुकुंद दास की आँखों में हर्ष के अश्रु प्रवाहित होने लगे अपने सौभागे पर गदगद होकर उन्होंने अपने पुत्र को अपनी गोद में उठा लिया एक बार श्री चैतन महाप्रभू ने मुकंद दास को पूछा हे मुकंद क्या तुम रगुनंदन के पिता हो और वो तुम्हारा पुत्र है या फिर रगुनंदन तुम्हारे पिता है और तुम उनके पुत्र हो तब मुकंद दास ने उत्तर दिया हे महाप्रभू रगुन अंदन मेरे पिता है और जो कुछ भी कृष्ण भक्ती मुझ में है वो उन्हीं से आई है इसलिए मैं उन्हें अपना पिता मानता हूँ मुकुंद दास की बात सुनकर महाप्रभू अत्यंत प्रसन हुए और उन्होंने इस बात की शिक्षा दी कि किसी भी व्यक्ती की वरिष्ठता उसकी आयू से नहीं अपितो उसकी भक्ती की गहराई से समझी जा सकती है रगुनंदन ठाकुर को बाले काल से ही भगवान के अर्च विग्रा की पूजा करने में रूची थी और वे अपने गोपिनात जी के विग्रा की आराधना करते थे भगवान श्रीकरिष्ण के प्रति उनकी अप्रतिम आशकती और प्रेम को देख कर महाप्रभू ने उन्हें संकीतन यग्य के एक दिन पहले भगवान के अर्च विग्र को फूलों की माला पैनाने की और जब यग्य खत्म हो तो अंतीम आहूती देने की सेवा प्रदान की थी रगुनंदन ठाकुर हर वर्ष बंगाल से सभी भक्तों के साथ चातुर मास के समय जगनात पूरी जाते थे और वहां भगवान जगनात जी की रथियात्रा में निरित्य करते थे रगुनंदन ठाकुर ने अपने जीवन काल के अंत समय में अपने गौर गोपाल के विग्र अपने पुत्र कनाई ठाकुर को दिये और श्रावन मास की शुक्ल चतुर्थी को इस भौतिक संसार से उनका तिरोधान हो गया गौर गणो देश दिपिका के सत्तर विश्लोक में बताया गया है कि भगवान विश्णु के चतुर व्यू में से जो प्रद्यूम्न है वे भगवान स्री कृष्णु की व्रज लीला में भगवान के अंतरंग सखा या प्रिय नर्म सखा के रूप में अवतिर्ण हुए हैं और वही गवर लिला में रगुनंदन बन कर आये हैं तो चलिए महान वैश्नाव भक्त श्री रगुनंदन ठाकूर के आज तिरुभाव के अवसर पर हम उनसे प्रार्थना करते हैं कि भगवान श्री चैतन्य महाप्रभु के पद चिन्हों का अनुसरन करते हुए श्री रा अनुसरन करते हैं